Jai hind साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से। तो एक बहुत ही बुरी खबर निकल के आ रही है, वो ये कि जो हमारा इंडिजिनसली artillery डेवलप करने का प्रोग्राम था ATAGS, उसको एक मेजर सेटबैक हुई है। और ये काफ़ी बुरी खबर है हमारी आर्मी के लिए भी और हमारे देश के लिए भी, खासकर जब हमारा चाइना के साथ इस समय एक बेहद तनावपूर्ण माहौल चल रहा है, उसमें ये एक बुरी खबर निकल के आई है। हुआ यह है कि ये जो हमारा advance ATAGS artillery gun बनाने का जो प्रोग्राम था, उसमें यूज़र trials के दौरान इसका जो barrel है वही फट गया है। तो आइए आखिरकार ये हुआ कैसे है और ये पूरा जो मामला है वो है क्या। तो सबसे पहले artillery के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। artillery को हम हिंदी में तोप बोलते हैं, तोप आप सभी ने ज़रूर सुनी होगी। अब indian army में कई सारी तोप्स यूज होती हैं, उनको अलग-अलग नाम से कैटेगराइज किया गया है। कई सारी तोपें होती हैं, उनको उनके नाम अलग होते हैं, लेकिन उनको जो कैटेगराइजेशन है वो बेसिकली कई सारे हैं, बट ये चार काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कहलाते हैं। पहला है हाउइट्जर, दूसरा सेल्फ प्रोपेल्ड artillery, तीसरा MBRL या आप जिसे मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर बोलते हैं, और चौथा फील्ड गन्स हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है हॉवित्जर। अब indian army में कौन-कौन सी यूज़ होती है उसके बारे में समझ लीजिए। indian army में इस समय दो, दो यूज़ हो रही हैं मेन, सबसे इंपॉर्टेंट वो है एक एम ट्रिपल सेवन, ये हमने यूएस से लिया है। इसे खासकर चाइना बॉर्डर पे डिप्लॉय करने के लिए लिया गया है क्योंकि ये काफ़ी हल्का है, काफ़ी इफेक्टिव है, इसकी रेंज भी अच्छी है। और ये है हमारा अपना धनुष, इसे देसी बोफोर्स भी बोलते हैं। इसे हमने अपने यहाँ डेवलप किया है, मतलब अपने देश में जो हमारी DPSU है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, उसने इसे डेवलप किया है खुद से। तो ये दो इंपॉर्टेंट हॉविट्जर्स है जो अभी इंडियन या indian army सर्विस में ले रही है। उसके बाद आते हैं ये दो इंपॉर्टेंट, जिसमें पहला है ये आपका pinaka. ये सारी जो रॉकेट्स आपको दिखाई दे रही हैं येलो कलर की, ये pinaka कहलाती हैं और इस पूरे सिस्टम को मल्टीपल barrel रॉकेट लॉन्चर बोलते हैं। pinaka हमने जो नाम लिया है वो लिया है जो भगवान शंकर का धनुष है, उसको pinaka बोलते हैं और उसी से इसका नाम pinaka लिया गया है। इसको भी इंडिया में इंडिजिनसली डेवलप किया गया है और अब ये indian army में सर्विस दे रही है। इसके बाद जो एक और इम्पॉर्टेंट है वो है k9 Vajra। इसे डेवलप किया है हमारी अपनी प्राइवेट जायंट जिसका नाम है एल एंड टी। हालांकि इसमें मदद ली गई है साउथ कोरियन कंपनी की, उसने हेल्प करी है इसको डेवलप करने में। ये एक सेल्फ प्रोपेल्ड artillery है, मतलब ये जो इसका barrel है, इसका जो प्रोपल्सन सिस्टम है वो है इसमें अपना खुद का, इसको अलग से प्रोपल्सन देने की ज़रूरत नहीं है। और एक ख़ास चीज़ है इसमें, इसमें व्हील्स लगी होती हैं। ये कुछ टैंक जैसा दिखता है, हालांकि ये टैंक है नहीं, मतलब कि ये व्हील्स जो लगी हैं इसकी वजह से ये मोबाइल है, ये आगे या इसे आप ट्रैवल कराना चाहें या एक लंबी दूरी पे अगर आपको अटैक करना है तो आप इसे आगे ले जा सकते हैं और फिर वहाँ से हमला कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब ये जानते हैं कि ये पूरा मामला क्या है। तो सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को समझ लीजिए कि ये है क्या। तो ये ATAGS का फुल फॉर्म होता है advance towed artillery gun system. मतलब हमने अपनी जो पुरानी artillery थी उसको रिप्लेस करने के लिए एक प्रोजेक्ट शुरू किया था कि हम अपना खुद का इंडिजिनस एक advance artillery gun system develop करेंगे। ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था 2013 में। इसको डिज़ाइन किया और डेवलप किया था DRDO ने इस गन को। उसके बाद इसको बनाने का जो इसका बनाने के लिए जिन कंपनियों के साथ पार्टनर किया DRDO ने, वो थी भारत फोर्ज और टाटा पावर। ये दोनों प्राइवेट कंपनीज हैं और इन दोनों के साथ पार्टनरशिप करने के बाद इसके दो प्रोटोटाइप्स बनाए गए और ये एक 155 mm कैलिबर की गन है। 155 mm कैलिबर का मतलब ये है कि ये जो बैरल होती है, इसकी जो इंटरनल डाया है उसे हम कैलिबर बोलते हैं, या किसी भी गन की जो इंटरनल डाया होती है, किसी भी बैरल की, उसी को हम कैलिबर बोलते हैं। इस गन ने पिछले 2013 के बाद 2018 तक इसके जितने भी trials हुए हैं सब में ये सक्सेसफुल था। ये इसने अपने सारे trials कंप्लीट कर लिए थे, हर चीज़ इसकी सही चल रही थी। उसके बाद अब जब ये indian army को सौंपना था, इसकी मैन्युफैक्चरिंग होनी थी, तब हुआ क्या कि जब इसका यूज़र ट्रायल चल रहा था Rajasthan के Pokhran में, जहां काफ़ी सारे trials होते हैं, न्यूक्लियर ट्रायल भी वहीं हुआ था, और उस समय जो आर्मी इंटरनल इंटरनल जो इसकी डेवलपमेंट कर रही थी या इसके trials कर रही थी, उस ट्रायल के दौरान ये जो बैरल है ये ही फट गया और इस बैरल के फटने की वजह से वहाँ पे चार आर्मी के जवान जख्मी भी हुए। और इससे ये पूरा जो इसको आर्मी में इंडक्ट करने का प्लान था वो खतरे में पड़ गया है। अब इसके लिए एक जांच कमेटी बिठाई गई है कि आखिरकार ये हुआ कैसे है और इसमें कारण क्या है। कुछ लोगों का कहना है कि इसमें जो बैरल था, ये बैरल डेवलप करने का काम था भारत फोर्ज का, और इसमें ख़राब मटेरियल का कहीं ना कहीं यूज़ हुआ है या फिर इसमें कोई और भी प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि वो अब जांच होने के बाद पता चलेगी। फ़िलहाल ये पूरा सेटबैक पे चला गया है, ये पूरा प्रोग्राम रुक गया है, इसको इंडक्ट करना था। इवन इसका जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है DAC, जो indian army या इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए हथियार मुहैया कराती है, उसने इसे प्रोक्योर करने के लिए एक तीन हज़ार करोड़ का एक वो भी दिया था एक। और उसके बाद अब क्या होगा भगवान ही जानता है। इसके इसको trials के बाद ये जो इसका इंटरनल ट्रायल होने था, इसके बाद indian army अपने लिए 40 मैन्युफैक्चर करवाने वाली थी। इसकी 40 मैन्युफैक्चरिंग होने जा रही थी। सबसे पहले जो पहली खेप बननी थी वो कम से कम 40 ऐसी गन्स बनाई जाती, लेकिन अब सभी इन सभी प्रोग्राम्स पे रोक लगाया जाएगा, इनको फिर से देखा जाएगा, इनको जांच की जाएगी, इसको जाना जाएगा कि आखिरकार इसमें प्रॉब्लम कहाँ आई है, उसके बाद ही अब ये गन वापस आ सकती है। तो ये काफ़ी बुरी खबर है हमारे लिए उस समय जब हम चीन के साथ एकदम युद्ध के कगार पर हैं और हमें artillery की बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। तो देखते हैं इसमें होता क्या है, इसमें जो नई अपडेट निकल के आएगी तो मैं आपको ज़रूर अपडेट करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो और आपको लगता है कि हाँ मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है इस वीडियो से, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।